दोस्तों नमस्कार, मैं हूँ architect अशोक गोयल। जब से नई शिक्षा नीति की घोषणा हुई है, देश भर में जगह जगह शिक्षाविदों में हलचल है। तरह तरह के सेमिनार आयोजन किए जा रहे हैं, वेबिनार्स हो रही हैं, कार्यशाला हो रही हैं, वर्कशॉप्स हो रही हैं। लेकिन हमारे वास्तुकला यानी architecture के क्षेत्र में नई शिक्षा नीति को लेकर कोई ज़्यादा गंभीरता दिखाई देती नहीं है। अभी तक इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ architecture के किसी भी चैप्टर ने इस तरह की कोई बातचीत या डिस्कशन नहीं चलाया है जहां पर नई शिक्षा नीति का architecture प्रोफेशन पे क्या प्रभाव पड़ने वाला है, architecture education पे क्या प्रभाव पड़ने वाला है, इस तरह की कोई बातचीत आयोजित की गई हो। कुछ सरकारी गैर सरकारी architecture इंस्टीट्यूशंस ने जरूर इस मामले पर छोटी-मोटी वर्कशॉप या चर्चाएं चलाई हैं, लेकिन उसमें भी कोई ज़्यादा गंभीरता दिखाई नहीं देती। राष्ट्रीय स्तर पर कोई इस प्रकार की चर्चा नहीं हुई अभी तक जिसमें नई शिक्षा नीति का क्या प्रभाव होगा वास्तुकला के शिक्षा पे, इस पर कोई चर्चा हो। नई शिक्षा नीति में बड़े स्पष्ट रूप से कहा गया है कि मातृभाषा का सबसे ज़्यादा योगदान होना चाहिए सभी प्रकार की शिक्षा में, चाहे वो बेसिक साइंस हो, कॉमर्स हो, ह्यूमैनिटीज़ हो या तकनीकी पढ़ाई हो या मेडिकल की शिक्षा हो। सरकार ने मेडिकल की किताबों का हिंदी में ट्रांसलेशन भी शुरू कर दिया है और कुछ किताबें प्रकाशित होकर भी आ गई हैं। architecture के क्षेत्र में ऐसी कोई पहल दिखाई नहीं देती काउंसिल ऑफ architecture की तरफ से, जहां architecture की हिंदी की किताबों को प्रकाशित करने की कोई योजना हो। काउंसिल ऑफ architecture अभी भी जिन राइटर्स के साथ मिलकर कुछ किताबें प्रकाशित करती है या परचेस करती है, मुख्यतः कॉफ़ी टेबल books हैं। अभी तक उन्होंने सिलेबस के हिसाब से किसी प्रकार की हिंदी तो छोड़िए, अंग्रेजी की भी किसी किताब को प्रकाशन की आज तक कोई योजना नहीं बनाई है, जबकि कॉफ़ी टेबल books पे ये लोग लाखों रुपए खर्च कर रहे हैं। बहरहाल हम नई शिक्षा नीति की बात कर रहे थे। आज सबसे ज़रूरी है कि नई शिक्षा नीति में आपको इस बात का ख्याल रखना पड़ेगा नई शिक्षा नीति के अनुसार कि जब आर्किटेक्चरल सर्विसेज पे आर्किटेक्ट्स का एकाधिकार हट गया है या एकाधिकार कभी, एकाधिकार कभी था ही नहीं एक्ट के अनुसार, तो आपको ख्याल रखना पड़ेगा कि हमारे जो फ्यूचर आर्किटेक्ट्स हैं वो सिविल इंजीनियर्स के समकक्ष पिछड़ ना जाएँ। सिविल इंजीनियर का चार साल का कोर्स है, architecture का पाँच साल का। सिविल इंजीनियर को उसके बाद कोई प्रैक्टिकल ट्रेनिंग नहीं करनी होती है, आर्किटेक्ट को प्रैक्टिकल ट्रेनिंग करनी होती है। उसके बाद अभी एग्जिट एग्जाम की भी कुछ इनके दिमाग में ख्याल कुल बुला रहे हैं लंबे समय से, जो अभी तक इनका पालन नहीं हो पाया। अगर इनका बस चले तो दो साल की नौकरी के बाद फिर एग्जिट एग्ज़ाम भी लगा दें। बहरहाल ज़रूरत इस बात की है कि चार साल के बाद सिविल इंजीनियरिंग करके कोई व्यक्ति सरकारी प्रोजेक्ट हासिल कर सकता है, निजी प्रोजेक्ट हासिल कर सकता है भवन निर्माण के, तो आप क्यों फ्यूचर आर्किटेक्ट्स के मार्ग में रोड़े अटका रहे हैं? क्यों उनके लिए आपने प्रैक्टिकल ट्रेनिंग कंपलसरी कर दी है? आज सबसे बड़ी कठिनाई प्रैक्टिकल ट्रेनिंग में ये है कि देश भर में इतने सारे प्रैक्टिसिंग आर्किटेक्ट नहीं हैं जहाँ पर नए आर्किटेक्ट्स को ट्रेनिंग प्रदान की जा सके। हर साल लगभग दस से बारह हज़ार नए आर्किटेक्ट्स शिक्षा हासिल करके बाहर आ रहे हैं और उनको छः महीने की या साल भर की जो ट्रेनिंग आप देना चाहते हैं, उसके लिए इस तरह के प्रोफेशनल प्रैक्टिस करने वाले, प्रैक्टिस करने वाले, अपना ऑफिस चलाने वाले आर्किटेक्ट्स नहीं हैं। तो इस प्रकार की ट्रेनिंग की जो आपकी परिकल्पना है, जो लंबे समय से ठीक ठाक से चल रही थी, वो अब आगे आके कठिनाई में पड़ने वाली है। तो उससे बेहतर यह है कि आप ये छः साल की कंपलसरी, छः महीने की कंपलसरी ट्रेनिंग को रद्द करें और हर साल पढ़ाई के दौरान ही पंद्रह पंद्रह बीस बीस दिन इनको फील्ड में ले जाएं, कंस्ट्रक्शन साइट्स पे ले जाएं, वहाँ पर इनको दिखाएं किस प्रकार से बुनियाद डलती है, किस प्रकार से दीवारें खड़ी होती है, किस प्रकार से कॉलम बीम बनते हैं, किस प्रकार से सभी प्रकार की हवा का आवागमन होता है, ओरिएंटेशन के हिसाब से कैसे बिल्डिंगें design की जाती हैं, किस प्रकार से स्ट्रक्चर खड़े किए जाते हैं, किस प्रकार से प्लम्बिंग होती है, सर्विसेज कैसे प्रदान की जाती है, एयर कंडीशनिंग है, इलेक्ट्रिकल लेआउट है, वाटर सर्विसेज हैं, सीवेज डिस्पोजल है, ये सारी चीज़ के सारी चीज़ें आपको इनको प्रैक्टिकली साइट्स पे ले जाकर दिखानी चाहिए, जो अभी तक आमतौर पे architecture कोर्सेज में नहीं होता। मैक्सिमम जो एम्फेसिस होता है वो डिज़ाइनिंग पे रहता है। डिज़ाइनिंग, डिज़ाइनिंग और डिज़ाइनिंग, और बहुत अच्छी अब कंप्यूटर आने की वजह से तरह तरह के सॉफ्टवेयर आने से रंग बिरंगे चित्र बनने शुरू हो गए हैं, रंग बिरंगे वॉक थ्रू बनने शुरू हो गए, रंग बिरंगे थ्री डी मॉडल्स बनने शुरू हो गए। तो सबसे पहले तो आपको नई शिक्षा नीति को अगर आपने स्वागत करना है तो मातृभाषा में व्यवस्था कीजिए architecture की पढ़ाई की। कई जगह अस्सी सीटें हैं, कई जगह एक सौ बीस सीटें हैं, बड़े सरलता से वहाँ एक बैच हिंदी भाषा में या मातृभाषा में चल सकता है। दूसरी चीज़, ये जो छः महीने की प्रैक्टिकल ट्रेनिंग है, जब उसकी आपके पास व्यवस्था नहीं है architecture ऑफिस में, तो इस प्रैक्टिकल ट्रेनिंग को ख़त्म किया जाए। व्यर्थ का बोझ architecture स्टूडेंट्स पे लादने की बजाय आपको इस बात के प्रयास करने चाहिए कि अगर ये पाँच साल का कोर्स है तो सिविल इंजीनियर से जब एक एक साल ये लोग ज़्यादा पढ़ाई कर रहे हैं तो इनका इस प्रकार की हम सुविधाएँ दें, इन पर इस प्रकार की हम इनको शिक्षा दें, इस प्रकार का हम इनको मजबूत बनाएं, जागरूक बनाएं कि ये प्रैक्टिकल फील्ड में सिविल इंजीनियर्स के मुकाबले बेहतर प्रदर्शन कर सकें। और इसी के साथ साथ जो diploma होल्डर्स हैं उनको भी मुख्य धारा में लाने के लिए, architecture के जो diploma होल्डर्स हैं मुख्य धारा में लाने के लिए उनके लिए प्रयास किए जाएं। Diploma सिविल वाले जगह जगह म्यूनसिपैलिटीज़ में, डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ में अपना रजिस्ट्रेशन करा के बिल्डिंग प्लान सबमिट कर सकते हैं, बिल्डिंग design कर सकते हैं, बिल्डिंग के सुपरविजन कर सकते हैं। जब काउंसिल ऑफ architecture ने diploma होल्डर्स की education की पूरी देखभाल अपने जिम्मे ली है तो उनके रोजगार की जिम्मेदारी भी रेगुलेटरी बॉडीज़ को उठानी चाहिए या उस पर निगाह रहनी चाहिए या उसके लिए कोई नीति तैयार करनी चाहिए कि ये diploma होल्डर्स फर्जी आर्किटेक्ट कहलाने के पात्र ना हो, इनको भी समाज की मुख्य धारा में अच्छे तरीके से जीवन यापन करने का मौका मिले। तो मुख्यतः अगर आप नई Education Policy को ध्यान में रखें तो दो तीन चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। एक तो मातृभाषा में वास्तुकला यानी architecture की पढ़ाई, दूसरे प्रैक्टिकल ट्रेनिंग की जो कठिनाइयाँ हैं उसका विकल्प तैयार करें कि छः महीने की लगातार प्रैक्टिकल ट्रेनिंग की बजाय हर सेमेस्टर में पंद्रह दिन की प्रैक्टिकल ट्रेनिंग दी जाए। तीसरी चीज़, diploma होल्डर्स के लिए इस प्रकार की व्यवस्था की जाए कि उनको किस, किसी तरीके से जूनियर आर्किटेक्ट का रजिस्ट्रेशन मिल जाए। और चौथी चीज़, जितनी भी आर्किटेक्चरल इंस्टीट्यूशंस हैं उसमें कड़ाई से, मजबूती से minimum standards for architecture education का पालन किया जाए। ये नहीं कि आपके मिनिमम स्टैंडर्ड्स में नियम बनाया गया है कि architecture स्टूडेंट्स को पढ़ाने के लिए एम आर्च की डिग्री होनी ज़रूरी है, रिकॉग्नाइज पीएचडी होनी ज़रूरी है, और निजी कॉलेज को तो छोड़ दीजिए, सरकारी कॉलेजों में ऐसे लोग एम आर्च के स्टूडेंट्स को पढ़ा रहे हैं, बी आर्च के स्टूडेंट्स को पढ़ा रहे हैं, जिनके पास खुद एम आर्च की डिग्री नहीं है। कोई master of building engineering management की डिग्री लेके बैठा है, कोई एम टेक की डिग्री लेके बैठा है, कोई एम यू आर पी की डिग्री लेके बैठा है। तो minimum standard for architecture education का मजबूती से पालन कराया जाए और जहाँ भी इस प्रकार की फैकल्टी का नियुक्ति की गई है जिनके पास मास्टर ऑफ architecture की डिग्री नहीं है, उन लोगों को architecture स्टूडेंट्स को पढ़ाने से वंचित किया जाए। वो एडिशनल सब्जेक्ट की तरह वो लोग पढ़ा सकते हैं, लेकिन architecture का मुख्य सब्जेक्ट जो design है उससे उनको हटाया जाए। अगर आप minimum standard of architecture education का भी पालन नहीं करा सकते तो आप नई Education Policy के बारे में कार्य करना तो छोड़िए, आप सोचने के लिए भी सक्षम नहीं है। शुभकामनाएं, नमस्कार।